नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Aman, thought of year channel पे आपका स्वागत है। दोस्तों, कोविड ना जाने कौन कौन सी बीमारियां साथ में लाया है। आज हम Mucormycosis के बारे में जानेंगे। वियॉन पे एक आर्टिकल आया था, what is black fungus और Mucormycosis. इसको जानने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, थोड़ा सा सपोर्ट दिखाएं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में, ये क्या है और ये इतना ख़तरनाक क्यों है। देखिए, Black Fungus उनको अधिकतर हो रहा है जो कोरोना संक्रमण से जस्ट ठीक हुए हैं। ये बहुत ख़तरनाक है और रेयर भी है। होता क्या है कि जो फंगस होता है वो अपने सेल्स को हवा में रिलीज़ करता है और अगर आप सांस ले लें तो समझ लीजिए कि फंगल इन्फेक्शन आपको हो गया। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि जिनकी इम्यूनिटी ज़्यादा कमज़ोर होती है उनको ही ये फंगस ज़्यादा अटैक कर रहा है। जैसे कि कोरोना के पेशेंट हैं, कोरोना के पेशेंट जो होते हैं उनकी इम्यूनिटी ठीक होने के बाद थोड़ी सी वीक हो जाती है, जिसकी वजह से ये फंगस उनके ऊपर ज़्यादा प्रभाव करता है। और दोस्तों, उन लोगों के लिए भी ख़तरनाक है जिनकी डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड होती है। अब हम जानेंगे कि एक्चुअल में ये Black Fungus होता क्या है। दोस्तों, Black Fungus जो होता है वो पांच तरीके का होता है। पहला है राइनो सेरिब्रल Mucormycosis. ये उन्हीं के ऊपर इफेक्ट कर रहा है जिनको, जिनकी डायबिटीज़ जो है वो अनकंट्रोल्ड होती है या फिर जिनका किडनी का ट्रांसप्लांट हुआ हो। इस समय में प्रेजेंट में दोस्तों यही डेडली है। ये अगर कोविड नाइन्टीन पेशेंट को हो गया तो समझ लीजिए उनके लिए ये जहर का काम करता है। दूसरा होता है पल्मोनरी म्यूकोमाइसिस। पल्मोनरी मतलब लंग्स, यानी कि ये आपके फेफड़ों को इफ़ेक्ट करेगा। जिनको कैंसर होता है उन पे ये सबसे ज़्यादा अटैक करता है। तीसरा दोस्तों होता है गैस्ट्रो इंटेस्टिनल म्यूकोमाइसिस। ये अधिकतर बच्चों में होता है, एडल्ट में नहीं होता। समझ लीजिए कि जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है उन पर ये अटैक करता है। चौथा होता है क्यूटेनस म्यूकोमाइसिस। क्यूटेनस माने होता है स्किन। इसमें स्किन के थ्रू फंगस जो होते हैं वो आपकी बॉडी पे अटैक करते हैं। मान लीजिए स्किन जल गई या स्किन की आपने सर्जरी करवाई हो तो अगल-बगल फंगाई होते हैं, उसमें क्या करते हैं कि फंगाई अपने सेल्स हवा में छोड़ देंगे, वो आपकी बॉडी में चिपक जाएंगे, तो वो फंगल आपके शरीर में घुस जाएगा। लास्ट होता है डिसइम्यूनिटेट म्यूकोमाइसिस। जब ब्लड के थ्रू फंगस अंदर जाता है तो ये आपका होता है डिसइम्यूनिटेट Mucormycosis होता है। दोस्तों, अभी सबसे ज़्यादा राइनो सेरिब्रम Mucormycosis इफेक्ट कर रहा है। आईसीएमआर बोलता है कि जो दवाई ले रहे हैं किसी प्रकार की, उनके अंदर ये ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है। ये ह्यूमन टू ह्यूमन नहीं फैलता है। अगर इसको क्योर नहीं किया गया तो ये ख़तरनाक ज़्यादा हो सकता है। अब दोस्तों इसके सिम्टम क्या होते हैं इसके बारे में जानेंगे।
के सिम्टम में दोस्तों पहला होता है फेस का जो एक साइड होता है उसमें सूजन आ जाती है, और जिस एरिया में आपका सूजन होगा उस एरिया में आपको कुछ भी महसूस नहीं होगा। दूसरा, आपको भयानक सरदर्द होगा। तीसरा है नाक बंद हो जाएगी एकदम से, वो भी फीवर आना शुरू हो जाएगा, ब्लीडिंग होने लगेगी, खून बहेगा, सांस लेने में दिक्कत होगी और आपको कंफ्यूजन भी हो जाएगी। दोस्तों अब इसका डायग्नोस कैसे करते हैं, इसको पता कैसे लगाते हैं कि आपकी बॉडी में फंगस है कि नहीं है? देखिए, होता क्या है कि जो आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है उससे आपका फ्लूइड लिया जाता है और फ्लूइड का सैंपल लेने के बाद इसकी बायोप्सी परफॉर्म की जाती है। इससे पता चल जाता है कि आपके अंदर फंगस है कि नहीं है, ठीक है। इसे ट्रीट कैसे किया जाएगा? देखिए, इसमें एंटी फंगल मेडिसिन दी जाती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि सर्जरी भी करनी पड़ती है। अभी तक फ़िलहाल इसकी कोई भी वैक्सीन नहीं आई है। हाँ, पर आप जहाँ हो सके, जहाँ पे डस्ट हो, पानी ख़राब हो, वहाँ पर आप बिल्कुल ना जाएं। दोस्तों, ये इतना ख़तरनाक है कि लोगों की आंखें चली जाती हैं। तो ये था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर Black Fungus और Mucormycosis पे, ठीक है। आपको ये लेक्चर कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.